हेलो दोस्तों मैं आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ विंडो 10 के हों वर्जन और प्रो वर्जन के बीच क्या अंतर है दिखी बहुत से ऐसे फीचर हैं जो विंडो 10 के हों वर्जन के अंदर नहीं मिलेंगे BitLocker से हम अपने हर ड्राइव के किसी पार्टिशन के डाटा को लो कर सकते हैं उसके बाद बात आ जाती है Device Guard देखी Device Guard है जो यह एक हमारी Windows की Defender Security होती है जो एक Antivirus की तरहें काम करती है यह feature से जो आपको Home version के अंदर नहीं दिया हुआ है जबकि यह Pro version के अंदर आपको मिल जाता है उसके बाद बात आ जाती है Remote Access की Remotely आप Windows 10 के Pro version को Access कर सकते हैं कहीं से भी लेकिन Home version को Access करने के लिए आपको किसी Third Party Software की जरूरत पड़ेगी जबकि Pro version को आसानी से आप Access कर सकते हैं बिना किसी Software के Domain Join की जो Domain Join है वो आपको Home version के अंदर नहीं मिलेगा वो केवल आपको Pro version के अंदर मिलेगा और Group Policy Management है जो वो भी आपको केवल और केवल Pro version के अंदर ही मिलेगी अगर मैं यहां पर Pricing की बात करूं तो जो Price है Home version का वो लगबग 7000 रुपए है जो Pro version है उसका लगबग 14000 रुपए प्राइस है देखिए कोई भी Application Software हो या System Software हो तो किसी भी Software का Pro version ही बैटर होता है किसी दूसरे Enterprise या Home version की बजाए तो हमेशा Pro version ही इस्टोल कीजिए इसके लावा कुछ सेम फीचर्स हैं दोनों के अंदर Home version और Pro के अंदर जो Start Menu है, Battery Saver है, Windows Update है, Windows Hello है, Windows Encryption है यह फीचर्स हैं जो इन दोनों Windows version के अंदर सेम दिये गए हैं उमीद करता हूँ मेरी यह वीडियो आपके लिए Help हो रही होगी अगर आपने मेरे इस YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए क्योंकि इस तरह की Helpful वीडियो जो मैं आपके लिए ले के आता रहता हूँ तो इस वीडियो को जितना हो सके Like कीजिए, Share कीजिए अगर आपका Windows version से Related कोई Question है तो मुझे नीचे Comment करके जरूर बताईएगा मैं उसका reply जरूर करूँगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक Bye Bye